नमश्कार आदाव पलपल न्यूस के इस खास रिपोर्ट में आप सभी का स्वागत है सरकार अब मन बना चुकी है C.E.A. को पूरी तरह से लागू करने के लिए कल ग्रहमंत्राले ने एक अधिपृति जारी करके बताया है कि C.E.A. को पूरी तरह से लागू कर दिया जाएगा और उसी के साथ साथ ये डेट 10 जनवरी से लागू कर भी दे गई है और इसमें साथ तरह पर बता देना बहुत जरूरी हो जाता है कि सरकार पाकिस्तान, बंगला देश, अफगानिस्तान से आए गैर मुस्लिम लोगों को नागरिकता देगा लेकिन सवाल फिर से वहीं उठकर खड़ा हो चला है कि भारत के मुसल्मानों का क्या भारत की जो असली शकल है उसका क्या मैं अपनी बात रखूंगी लेकिन उससे पहले देखिए हमारी ये रिपोर्ट केंद्री सरकार ने शुनिवार को घोशना की है कि नागरिक्ता संशोधन कानून 10 जनवरी से प्रभावी होगा केंद्रिय ग्रह मंत्राले ने एक गजट अधिकारी ने बताया है कि कानून 10 जनवरी से प्रभावी होगा जिसके तहत पाकिस्तान, बांगलादेश, अफगानिस के गैर मुस्लिम सरणार्थियों को भारत नागरिक्ता देगा अधिसूचना में कहा गया है कि नागरिक्ता संशोधन अधिनियम 2019 सेक्षन 47 की धारा एक की धारा दो द्वारा शक्तियों का इस्तमाल करते हुए केंद्र सरकार 10 जन्वरी 2020 के उप्युक्त अधिनम्यों के प्रवधान के प्रभावी होने की तारीख की रूमें तै कर चुका है भारत सरकार का कहना है कि देश का नागरिक्त कौन है उसमें नागरिक्ता दिनियम 1955 के मताबिक वैक तज़तावेज होने पर लोगों को 11 साल के बाद नागरिक्ता मिल जाएगी इस कानून को लागू होने के बाद अफगानिस्तान बांगला देश पाकिस्तान मिसे धार्मिक प्रतार्ना के कारण 31 दिसंबर 2014 तक भारत आये गैर मुस्लिम शरनात्री यानि हिंदू सिख बोच जैन पार्सी इसाई समुदाय के लोगों को नागरिक्ता मिल जाएगी मतलब 31 दिसंबर 2014 से पहले इस तारीक में जो भी प्रवेश लेता है उसके आविदन अपने पात्र करने होंगे और पिछली तिथी को भी दिखाना होगा नागरिता शंशोधन बिल की छती अनुसूची के अनुरोध आने वाले शेत्रों में ये लागू नहीं होंगे जिसमें असम मेगाले त्रिपुरा के शेत्र मिजोरम भी शामिल है जिसमें ये बिल उन राज्यों में लागू नहीं होगा यहां इनर लाइन परमिट है जैसे अरुनांचक प्रदेश, नागालेंड और मिजुरम उन प्रोटेस्ट का क्या, उन लोगों की आवास का क्या, जिसे सरकार पूरी तरह से कुचल देना चाहती है वो लगातार 1955 के अधिनयमों के कानून के आधार पर बताना तो चाहती है लेकिन 2014 में इस नियम को अब कानून में बदल देने के बाद 2019 में जिसरह से इंप्लिमेंट किया जा रहा है उससे भारत की पूरी तरह से तस्वीर बदलती हुई दिक रही है और ये भारत जो भारती जनता पार्टी बनाना चाहती है वो गांधी और अम्बेटकर के बिना बना रही है और ये कही न कहीं अफसोस है कि ये भारत पुराने भारत की तस्वीर को बदलना चाहता है लेकिन देश की आवाम इतना अच्छी तरह समझती है कि वो पुराने भारत में रहे कर जादा खुश है ना कि इस हिंदूत्व के भारत में शुक्रियो